नमस्कार साथियों, The DigniTy के यूट्यूब चैनल में मैं आशुतोष आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में मध्य प्रदेश सहकारी बैंक या मध्य प्रदेश कोऑपरेटिव बैंक के जो पोस्ट निकाली गई थी उसके जो पेपर संपन्न हुए हैं अभी विगत दिनों में, उसकी चर्चा करेंगे। उसमें कितना CUT OFF होगा, उतना सेफ स्कोर कितना जा सकता है, कितना आपका माइनस मार्किंग है, मिनिमम मार्क्स कितना है, वो सब आज हम इस वीडियो में चर्चा करेंगे। उम्मीद करता हूं आप वीडियो को अंत तक देखेंगे और वीडियो को देखने के बाद यदि आपको चैनल पसंद आता है तो आप जो है इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, मध्य प्रदेश सहकारी बैंक आपका 2023 में टोटल पोस्टें निकाली गई थी। दो आपकी जो है कैटेगरी थी, एक तो कंप्यूटर ऑपरेटर की थी और दूसरा आपका जो है सोसाइटी मैनेजर की थी। कंप्यूटर ऑपरेटर की बात की जाए तो वो आपकी आठ सौ छियानबे थी और सोसाइटी मैनेजर की बात की जाए तो वो तेरह सौ अंठावन थी। जो कोऑपरेटिव आपके पैंतीस आपके जो मध्य प्रदेश के जिले हैं जहां पर उनका आपका जो है ऑफिस है, उनके लिए ये पोस्टें निकाली गई थी। पेपर की अगर बात की जाए तो तेईस से अट्ठाईस मार्च के बीच में पेपर संपन्न हुआ है। अब अगर पेपर की बात की जाए तो आप सभी विद्यार्थी पेपर देकर आए होंगे तो आपको तो ये चीज पता होगी कि हाँ सर हम पेपर देकर आए हैं। देखो याद रखना बच्चों, ये जो पेपर है इस पेपर में क्वांटिटी नहीं बल्कि क्वालिटी मैटर करेगी, क्योंकि पेपर जो है वो आपका नॉर्मलाइजेशन तो होगा ही होगा, क्योंकि पेपर जो है आपका तेईस तारीख से कहा जाए तो तेईस से अट्ठाईस के बीच संपन्न हुआ है, तो जो पेपर टफ आया होगा उस पेपर में नॉर्मलाइजेशन के चांसेस ज्यादा होंगे और नॉर्मलाइजेशन का फायदा उन्हीं बच्चों को मिलेगा जिन्होंने एक्यूरेसी के साथ पेपर सॉल्व किया, ना कि तुक्के में कि भाई मैं दो सौ में आपका जो है एक सौ सत्तर कराया, अस्सी नब्बे क्वेश्चन गलत है तो उसका कोई मतलब नहीं निकलेगा। मैं फिर से कह देता हूं, देखिए पेपर की अगर बात की जाए दोस्तों तो रीजनिंग के चालीस मार्क्स थे, चालीस क्वेश्चन थे, पच्चीस मिनट थे। कंप्यूटर के चालीस मार्क्स, चालीस क्वेश्चन, बीस मिनट थे। जीके के चालीस मार्क्स, चालीस क्वेश्चन और बीस मिनट थे आपको करने के लिए, क्योंकि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम था। इंग्लिश के चालीस मार्क्स, चालीस क्वेश्चन, पच्चीस मिनट थे और मैथ के भी चालीस मार्क्स, चालीस क्वेश्चन और तीस मिनट आपको दिया गया था। टोटल दो सौ मार्क्स, दो सौ आपके जो है प्रश्न थे और आपके अगर टोटल समय की बात की जाए तो एक सौ बीस मिनट थे आपके पास इस पेपर को सॉल्व करने के लिए। अब आपके नोटिफिकेशन में ही दिया गया है कि माइनस मार्किंग पॉइंट टू फाइव है, कितनी है, पॉइंट टू फाइव माइनस मार्किंग पहले से दी गई है। अब दूसरी बात, मिनिमम आपका जो है वो भी डिफाइन किया गया है कि अगर इंग्लिश की बात की जाए तो इंग्लिश में मिनिमम थर्टी परसेंट रखा गया है कि भाई थर्टी परसेंट मतलब बारह क्वेश्चन तो आपके पूरे या बारह आपके नंबर तो आने ही चाहिए चालीस में से, वरना आप जो है पहले ही डिस्क्वालीफाई है, चाहे भले ही फिर दूसरे में आपने कितना ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया हो। ओवरऑल की बात की जाए तो चालीस परसेंट है, मतलब दो सौ का चालीस परसेंट की बात की जाए तो अस्सी नंबर तो आपके आने ही चाहिए, ये मिनिमम है। अब आपके दिमाग में आ रहा होगा कि सर मेरा अगर अस्सी आ गया तो क्या मेरा सिलेक्शन हो जाएगा, तो बंधु ऐसा नहीं है। अस्सी का मतलब तुमने पहली सीढ़ी क्रॉस कर ली है, मतलब अब तुम बैंक की नजर में जो है क्वालिफाइड हो, लेकिन अब बनेगी मेरिट, अब बनेगी CUT OFF और उस हिसाब से आपका सिलेक्शन होगा। तो पहली सीढ़ी चढ़ने के लिए, उस पहले घेरे में प्रवेश करने के लिए आपके पास इंग्लिश में थर्टी परसेंट मिनिमम और ओवरऑल फोर्टी परसेंट होना चाहिए, ठीक है। अब अगर कट ऑफ और सेफ स्कोर की बात की जाए तो देखें दोस्तों, जो आपके गूगल फॉर्म भराए गए और जो आपकी कई सारे वीडियोस चैनल पर आपके बच्चों का रिस्पॉन्स रहा, उस रिस्पॉन्स की अगर बात की जाए तो पेपर आपका जो है मॉडरेट से टफ लेवल का था और इसीलिए रीजनिंग में 40 में से सेफ स्कोर की अगर बात की जाए तो 25 से 28 क्वेश्चन सेफ स्कोर रहेंगे। जीके की बात की जाए तो जीके ठीक था, तो आपका 28 से 30 क्वेश्चन के बीच में आपका सेफ स्कोर लेकर चलेंगे। मैथ के 25 से 27 क्वेश्चन आपका सेफ स्कोर लेकर चलेंगे। इंग्लिश के 27 से 29 आपके जो क्वेश्चन है वो सेफ स्कोर रहेगा और आपका जो है कंप्यूटर जो है वो 28 से 30 आपका सेफ स्कोर के बीच रहेगा। ओवरऑल देखा जाए तो मतलब लगभग 132। और उसी प्रकार से अगर हम कट ऑफ की बात करें तो एक कट ऑफ जो है वो जनरल के लिए 125 से 135 के बीच जाएगी, ओबीसी की 125 से 130 के बीच जाएगी, ईडब्ल्यूएस की 124 से 128 के बीच जाएगी, एससी की आपकी 115 से 125 के बीच जाएगी और एसटी की 100 से 110 के बीच में आपकी कट ऑफ जाएगी। मैं फिर से बता देता हूं, ये एक एक्सपेक्टेड कट ऑफ है। नंबर 5 से आपके साथ नंबर आप ऊपर नीचे लेकर चलिएगा। हाँ, जिन बच्चों से बात हुई है, जिन बच्चों के आपके कमेंट्स आए हैं, गूगल फॉर्म आए हैं, उसके अनुसार आपका ये सेफ स्कोर और कट ऑफ जो है वो क्रिएट होती है। उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह के कंटेंट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलेंगे अगली वीडियो। धन्यवाद।